नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे किसी भी बैंक का जो swift code होता है ना उसे पता कर सकते हो। तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। सो गाइस देखो, अगर आपको भी किसी भी बैंक का swift code को पता करना है ना तो बहुत ही सिंपल से तरीके है जिससे कि आप पता कर सकते हो swift code, और वो भी घर बैठे भी पता कर सकते हो, वहाँ पर जाकर भी पता कर सकते हो। कैसे पता करोगे मैं आपको बताता हूँ। देखो आ, हो सकता है, देखो swift code है ना जनरली आपको या तो आपके कोई ब्लॉग होगा या फिर आप यूट्यूब पे वीडियोस बनाते होगे तो फिर आपको swift code की ज़रूरत होगी। वैसे जनरली तो लोग कोई swift code मांगते नहीं है, इसीलिए अगर आपका जो बैंक अकाउंट है, आपका जो ब्रांच है ना, अगर आपकी जो ब्रांच है वो छोटी ब्रांच है ना, आ, मतलब स्मॉल ब्रांचेस होती है वो बहुत सारी, तो उनमें जो है ना आप अगर आप swift code मांगने जाओगे ना तो उनको पता भी नहीं होगा swift code क्या होता है। ऐसा ही मेरे साथ हुआ था, तो मैंने भी कुछ ऐसे ही swift code पता किया, तो वहाँ पर जो है उनको पता नहीं होता swift code क्या है। तो आपको क्या करना है, आपकी जो भी सिटी होगी या फिर आपका जो भी मेन मेन आप जो जहाँ के होगे ना, वहाँ पर उस सिटी की आपको जो है swift code को पता करना है। तो उस सिटी का swift code क्या होगा, वही सपोज अगर आपका बैंक ऑफ इंडिया का, सपोज अगर आपके पास है sbi का बैंक अकाउंट, तो अगर आपके आपका जो sbi का जो ब्रांच है ना वो अगर छोटी ब्रांच है तो आपको क्या करना है, आपकी सिटी या फिर आपके ज़िले में या फिर जो भी है वहाँ पर जो बड़ी ब्रांच होगी ना, बड़ी sbi की जो ब्रांच होगी ना, वहाँ पर जाकर के आपको पूछना है कि आपका जो swift code है वो क्या है। वैसे जनरली जो है ना छोटी ब्रांच में भी आजकल जो है ना swift code डायरेक्टली ऐसे प्रिंटेड लगे हुए आते हैं। तो मेरा अकाउंट था एक्चुअली बैंक ऑफ इंडिया में, और बैंक ऑफ इंडिया में जो है ना डायरेक्टली ऐसे swift code लगा हुआ था, ऐसे पेपर आपका लगाया होगा और कहीं पे भी चिपका दिया होगा। तो आपको किसी को भी पूछना है, कोई हो सकता है किसी को पता हो तो बता दे, ना पता हो तो आपको ढूंढ लेना है, और ना मिले तो फिर आप जो है बड़ी ब्रांच में जा सकते हो और बड़ी ब्रांच में पूछ सकते हो। का, क्योंकि जो बड़ी ब्रांच होती है ना उनमें ही इनवर्ड रिमिटेंस का काम होता है। इनवर्ड रिमिटेंस मतलब वही आपके जो इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन्स होता है वो, तो उन्हें पता होगा swift code क्या है। और अब सबसे सिंपल तरीका होता है तो swift code जानने का, वो क्या है, उसके लिए आपको क्या करना है, देखो यहाँ पर ऐसे सर्च करना है। सपोज अगर आप आ, कोई कोई भी सिटी में हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपकी जो भी मेन सिटी होगी उस सिटी को यहाँ पर सर्च करना है। जैसे कि अगर थाने है तो Thane S B I main branch swift code, ऐसे आपको सर्च करना है। जैसे कि जो भी होगी, जो भी आपकी सिटी होगी उसका जो मेन ब्रांच होगा ना उसे सर्च करना है। जैसे कि ये रहा, ये रहा ब्रांच कोड, ये रहा ब्रांच नेम और swift code. तो आप देख सकते हो थाने का जो sbi है उसका swift code है ये वाला। अब ये है पनाजी मेन ब्रांच या फिर पेडार पेडार रोड, ये जो भी है ना उसके रिलेटेड भी जो होगी ना ब्रांचेस, उन सभी के swift code आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आप देख सकते हो ऐसे ही आपको swift code भी पता चल जाएगा और ये बिल्कुल जेन्युइन है, यही वाला swift code है थाने में। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, thank you so much.